नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका। सब बढ़िया होंगे। आज आगे बढ़ाता हूं मैं हमारे नेशनल मूवमेंट के पार्ट थ्री, राष्ट्रीय आंदोलन का तीसरा भाग। उससे पहले आपको मैं यही कहना चाहूँगा कि आप इस चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, शेयर, सब्सक्राइब कीजिए। ये चैनल का नाम है। कोई दिक्कत हो तो ये मेरा कॉन्टैक्ट नंबर है, आप इस पर कॉन्टैक्ट कीजिए मेरे को, और चैनल को आप आगे बढ़ाइए। पढ़ाने के लिए मैं हूँ ही। पिछले दो पार्ट में, दो वीडियो में मैंने आपके साथ बात की राष्ट्रीय आंदोलन पर। पहले वीडियो में हमने चर्चा की राष्ट्रवाद का उदय, कि किस कारण से भारतीयों में राष्ट्रीयता की भावना को फैला, बढ़ावा मिला। फिर दूसरे वीडियो में मैंने बताया कि राष्ट्रवाद की इन्हीं भावनाओं को प्रबलता दिया कांग्रेस ने। कांग्रेस के कुछ मैंने इंपॉर्टेंट वार्षिक अधिवेशन भी बताए थे। अब हम आगे बढ़ते हैं इन्हीं राष्ट्रीय आंदोलनों में। राष्ट्रीय आंदोलनों को अगर देखा जाए तो राष्ट्रीय आंदोलनों की शुरुआत हुई थी अठारह सौ पिचासी से, 1885 से शुरू हुए थे और 1947 तक चले थे। अठारह सौ पिचासी से उन्नीस सौ सैंतालीस तक चले थे यही राष्ट्रीय आंदोलन। इन राष्ट्रीय आंदोलनों को भारतीय इतिहास में तीन चरणों में बांटकर पढ़ा जाता है। राष्ट्रीय आंदोलनों का पहला चरण हुआ था 1885, अठारह सौ पिचासी से 1905 तक, 1905 तक। इसे कहा जाता था उदारवादी युग। ये राष्ट्रीय आंदोलनों का उदारवादी युग था। दूसरा चरण शुरू होता है 1905 से लेकर 1919 तक। यह चरण कहलाता है उग्रवादी युग। फिर इसके पश्चात तीसरा चरण आता है 1919 से लेकर 1947 तक। यह चरण कहलाता है गांधीवादी युग। ये तीन चरण है राष्ट्रीय आंदोलनों में। पहला चरण अठारह सौ पिचासी से 1905 तक चला, उदारवादी युग कहलाया। दूसरा चरण 1905 से 1919 तक चला, उग्रवादी युग कहलाया। तीसरा चरण 1919 से उन्नीस सौ सैंतालीस तक चला, गांधीवादी युग कहलाया। अब इन्हीं चरणों में अलग-अलग घटनाक्रमों को हम बांटकर पढ़ते हुए चलेंगे। शुरुआत हमारी होगी उदारवादी युग से। तो उदारवादी युग में अगर आपके साथ बात करूं तो उदारवादी युग राष्ट्रीय आंदोलनों को देखते हुए इतना ज्यादा कोई महत्वपूर्ण घटनाक्रम नहीं हुआ। उदारवादी युग में सबसे महत्वपूर्ण घटनाक्रम थे इस समय में हुए कांग्रेस के अधिवेशन, कांग्रेस के द्वारा अलग-अलग जो प्रस्ताव, अलग-अलग मुद्दे उठाए गए। उदारवादी क्यों कहलाया उसका भी एक कारण है। कुछ लोगों की मानसिकता मेरे विचारों से मिले या ना मिले, फिर भी मैं बताना चाहूंगा। कांग्रेस में 1905 के बाद में दो ग्रुप आए थे। एक ग्रुप था वृद्ध और एक था युवा। युवा पढ़े लिखे नए जवान लड़के जो कांग्रेस से जुड़े थे। ये वृद्ध प्रारंभिक सदस्य थे कांग्रेस के।
इन दोनों के कारण ही 1905 के बाद में विभाजन हुआ था कि अब तक हम किस जीवन में जी रहे थे और अब किस जीवन में आ गए। उससे पहले नहीं कह सकते हैं कि हम ये, उससे पहले शुरुआत में इनको अठारह में नाम दे दिया कि ये उदारवादी। 1905 तक जाते जाते डिफाइन होने लग गया कि इन लोगों की मनोवृत्ति अलग है, इनकी मनोवृत्ति अलग है। उदारवादी युग प्रारंभिक कांग्रेसी नेताओं से भरा हुआ था, इनका ही प्रभाव था। इन लोगों की एक ही प्रवृत्ति थी जिसे नाम दिया गया अनुनय विनय की प्रवृत्ति, जिसे यूँ कहे तो इसी युवा वर्ग ने, इसी उग्र वर्ग ने नाम दिया था कांग्रेस की भिक्षावृत्ति। इन लोगों का मानना था कि बार-बार एक ही विषय को लेकर प्रार्थना की जाए, अगर ब्रिटिश प्रशासन हमारी सुन नहीं रहा है तो उन पर दबाव मत बनाओ, बार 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 उनके सामने प्रार्थना करो कि एक ना एक दिन वो हमारी बात को जरूर सुनेंगे। जबकि इसी युवा वर्ग की विचारधारा थी कि ब्रिटिश प्रशासन इस देश पर शासन चला रहा है तो शासन चलाने वाले का दायित्व बनता है कि वो जनता की समस्याओं का समाधान करे। इनकी एक ही सोच थी कि एक बार जाकर बता दो भैया उनको कि हमारी ये समस्या है, और दूसरे दिन पहले दो कान के नीचे बजाओ और फिर पूछो बेटा मैंने कल तेरे को क्या बताया था रे। इस कारण ये दो विचारधाराएँ पनप गई, एक उग्र कहलाए, एक उदार प्रवृत्ति के कहलाए। इन्हीं में आगे आपके सामने मैं रोचक तथ्य बताऊँगा, बहुत सी चीजें सामने आएगी। तो ये उदारवाद से प्रभावित था प्रारंभिक समय, बुजुर्ग नेता थे बेचारे, वो यही मानते थे और वास्तविक देखा जाए तात्कालिक परिस्थितियों में उनका कोई दोष नहीं था, उनकी परिस्थितियाँ ऐसी थी कि उसी में उनको काम चलाना पड़ा। अब आगे देखते हैं, उदारवादी चरण के अंतिम समय में, उग्रवाद के प्रारंभिक समय में एक जो घटना घटित हुई उस घटना के ऊपर बात करता हूँ। घटना है बंगाल विभाजन। थोड़ा सा मैं इस शब्द के ऊपर चर्चा करूँगा, बंगाल क्या है। बंगाल विभाजन हुआ था 1905 में। 1905 में बंगाल कहाँ था भौगोलिक रूप से और किस क्षेत्र को बंगाल कहते थे? इस बंगाल में वर्तमान का हमारा बांग्लादेश शामिल है, उड़ीसा का कुछ हिस्सा इसमें शामिल है, हमारा पश्चिम बंगाल, वेस्ट बंगाल स्टेट, ये भी इसी में शामिल है। पहले असम भी बंगाल का हिस्सा हुआ करता था, परंतु 1874 में असम को अलग कर दिया गया था। अठारह में बंगाल से अलग करके असम को अलग प्रांत बनाया गया था। जो बंगाल प्रांत था अंग्रेजों का सबसे बड़ा प्रांत था और उस प्रांत में वर्तमान का बांग्लादेश, कुछ हिस्सा उड़ीसा का और संपूर्ण हमारा पश्चिम बंगाल आया करता था।
अंग्रेजों के जितने भी प्रांत थे उनमें सबसे बड़ा प्रांत था बंगाल, और इसी बंगाल में पनप रही थी सबसे बड़ी समस्या जो अंग्रेजों के लिए नासूर बन रही थी, वो समस्या थी राष्ट्रवाद। क्योंकि इस बंगाल में नए नए क्रांतिकारी विचारधाराओं के युवा पैदा हो रहे थे, जिनमें नाम आता है, सबसे प्रमुख नाम लूं तो मैं गर्व के साथ कह सकता हूं कि रविंद्रनाथ टैगोर का संबंध भी इसी बंगाल से था। तो यहीं से थे हमारे बंकिम चंद्र चटर्जी भी, यहीं से थे हमारे कृष्ण कुमार मित्र भी। बंगाल में राष्ट्रवाद की भावनाएं पनप रही थी और अंग्रेजों के लिए यह चीज सरदर्द बन रही थी। इस समय भारत का वाइसराय था लॉर्ड कर्जन। लॉर्ड कर्जन को लगा कि अगर राष्ट्रवाद की भावनाएं भारत में दबानी है तो इलाज करना पड़ेगा सिर्फ बंगाल का, क्योंकि सारी विचारधारा यहां से निकल कर आ रही। अगर बंगाल में राष्ट्रवाद की भावनाओं को दबा दिया तो पूरे देश में अपने आप दब जाएगी। लॉर्ड कर्जन काम करना चाहता था भारत में राष्ट्रवाद की भावनाओं को दबाने का, साम्राज्य की भावनाओं को दबाने का, परंतु इसने जो काम किया वो इन्हीं के लिए उल्टा हो गया और भारत में राष्ट्रवाद की भावनाएं बढ़ गई। इसीलिए इस लॉर्ड कर्जन को भारत में राष्ट्रवाद का या साम्राज्यवाद का उत्प्रेरक कहा जाता है। परीक्षा में प्रश्न आए तो कभी गलती मत कर देना, ऐसा प्रश्न आएगा एग्जामिनर जानबूझकर आपसे गलती करवाना चाहेगा। प्रश्न देगा भारत में राष्ट्रवाद का उत्प्रेरक किसे कहा जाता है, एक ही ऑप्शन मिलेगा लॉर्ड कर्जन, तीन नाम की नहीं भारतीयों के मिलेंगे। और आपको लगेगा अंग्रेज और उत्प्रेरक क्यों बनेगा, उत्प्रेरक भी कई प्रकार के होते हैं। तो इस आदमी ने बेचारे ने काम तो अपने भले के लिए किया था और हो गया इसका बुरा। किस प्रकार से राष्ट्रवाद की भावनाएं पनपी आगे आपको देखिए मैं बताता हूं। तो लॉर्ड कर्जन ने राष्ट्रवाद की भावनाओं को दबाने के लिए एक ही आइडिया निकाला। लॉर्ड कर्जन ने 1903 में षड्यंत्र करना शुरू कर दिया कि अगर इस बंगाल को तोड़ दिया जाए तो राष्ट्रवाद की भावनाएं दब सकती है। कैसे दब सकती है? बंगाल सबसे बड़ा प्रांत था और इसी बंगाल में दोनों धर्मों के लोग रहते थे, हिंदू और मुस्लिम, और दोनों का अनुपात बराबर था। परंतु भौगोलिक रूप से देखें तो एक क्षेत्र में हिंदू बाहुल्य थे और दूसरे क्षेत्र में मुस्लिम बाहुल्य थे। और लॉर्ड कर्जन ने यही स्कीम लगाई कि इस बंगाल को इनके आधार पर तोड़ा जाए, हिंदू और मुस्लिम के आधार पर, और इनमें लड़ाई पैदा करवाई जाए, फूट डालो और राज करो। लीजिए भैया आगे क्या करता है लॉर्ड कर्जन।
केंद्रीय असेंबली में 19 जुलाई 1905 को बैठक बैठती है और बैठक में अंग्रेजों ने सर्वसम्मति से निर्णय पारित कर दिया कि पूरे देश में बंगाल का पूरे देश में निर्णय पारित कर दिया गया कि बंगाल का विभाजन किया जाएगा। 19 जुलाई 1905 को प्रस्ताव पारित होता है और इसी प्रस्ताव को लागू कर दिया जाता है 16 अक्टूबर 1905 को। अंग्रेजों ने बंगाल के विभाजन का कारण बताया था प्रशासन। अंग्रेजों ने क्या कहा? लॉर्ड कर्जन कहता है कि बंगाल एक बड़ा प्रांत है और इसमें हम सुव्यवस्थित तरीके से प्रशासन नहीं चला सकते, इसलिए इसे प्रशासनिक कारणों से तोड़ना पड़ेगा। परंतु यह कारण प्रशासनिक ना होकर कूटनीतिक ज्यादा था, क्योंकि लॉर्ड कर्जन ने बंगाल को प्रशासनिक आधार पर विभाजित नहीं किया। लॉर्ड कर्जन ने बंगाल को दो भागों में विभाजित किया, एक भाग था बंगाल और दूसरा भाग इसने बनाया पूर्वी बंगाल। पूर्वी बंगाल जिसमें आज का बांग्लादेश आ जाएगा और बंगाल जिसमें हमारा उड़ीसा वाला और वर्तमान हमारा पश्चिम बंगाल आ जाएगा। इस बंगाल की इन्होंने राजधानी रखी कलकत्ता, तो पूर्वी बंगाल की इन्होंने राजधानी रखी ढाका। बंगाल वाला जो क्षेत्र है ये हिंदू बाहुल्य क्षेत्र था, तो पूर्वी बंगाल बांग्लादेश वाला क्षेत्र ये मुस्लिम बाहुल्य क्षेत्र था। कर्जन बंगाल के विभाजन का कारण बताता है प्रशासनिक, परंतु कूटनीति का प्रयोग करते हुए इसी कर्जन ने बंगाल का विभाजन कर दिया था धार्मिक रूप से। आप देखिए, जैसे ही बंगाल विभाजन का प्रस्ताव पारित होता है, बंगाल का विभाजन लागू होता है, पूरे देश में बंगाल विभाजन का विरोध शुरू हो जाता है। पूरे देश में बंगाल विभाजन का विरोध शुरू होता है और इसी बंगाल विभाजन का विरोध किया था सबसे प्रखर रूप से रविंद्रनाथ टैगोर ने। रविंद्रनाथ टैगोर को, टैगोर ने 16 अक्टूबर 1905 को राखी दिवस के रूप में मनाया। राखी बांधकर पूर्वी और बंगाल वालों के बीच में एक दूसरे के बीच में भाईचारे का संदेश दिया। इस दिन को राखी दिवस मनाया था तथा इसी दिन को शोक दिवस मनाने की घोषणा कर दी। जब तक वापस बंगाल का विलय नहीं होगा तब तक हर साल 16 अक्टूबर को शोक दिवस मनाया गया था भारत में। ये याद रखना, राखी दिवस मनाता है रविंद्रनाथ टैगोर। रविंद्रनाथ टैगोर ने इस दिन को शोक दिवस मनाने की घोषणा की थी। टैगोर के द्वारा बंगाल विभाजन के विरोध में अपना सबसे प्रसिद्ध गीत गाया गया था, आमार सोनार बांग्ला। यही आमार सोनार बांग्ला वर्तमान में बांग्लादेश का राष्ट्रीय गीत है। ठीक है दोस्तों, ये हो गया। टैगोर के द्वारा 16 अक्टूबर 1905 को राखी दिवस मनाया जाता है। इस दिन को शोक दिवस के रूप में मनाने की घोषणा की जाती है। आमार सोनार बांग्ला नामक गीत गाता है रविंद्रनाथ टैगोर बंगाल विभाजन के विरोध में। इसी बंगाल विभाजन के विरोध में कृष्ण कुमार मित्र ने अपनी पत्रिका संजीवनी में 3 जुलाई 1905 में संजीवनी नामक समाचार पत्र का प्रकाशन किया करते थे कृष्ण कुमार मित्र। और कृष्ण कुमार मित्र ने 3 जुलाई 1905 को अपने समाचार पत्र संजीवनी में कहा था कि हमें करना है इसका बहिष्कार। ये देखो जी भैया, ये करते हैं इसका बहिष्कार का प्रस्ताव पारित और बंगाल विभाजन का बहिष्कार किया जाता है। और इस बहिष्कार की शुरुआत करता है बाल गंगाधर तिलक। बाल गंगाधर तिलक के द्वारा बहिष्कार के रूप में बंगाल में शुरू कर दिया जाता है स्वदेशी आंदोलन। भारत में अगर यह प्रश्न किसी भी परीक्षा में पूछा जाए और स्वदेशी आंदोलन का संबंध पूछा जाए तो स्वदेशी आंदोलन का जनक, जनक एक ही व्यक्ति था, बाल गंगाधर तिलक। स्वदेशी को कईयों ने अपनाया है, पर इसे एक आंदोलन के रूप में मूर्त रूप देने वाला व्यक्ति था बाल गंगाधर तिलक। तो आप ध्यान रखना इस बात को, अगर किसी भी परीक्षा में किसी भी प्रकार से घुमा फिरा कर आपको पूछ ले कि स्वदेशी आंदोलन का जनक कौन था, तो बाल गंगाधर तिलक स्वदेशी आंदोलन का जनक था। हाँ, स्वदेशी शब्द का जनक दयानंद सरस्वती था, आर्य समाज था, ये कह सकते हो आप। आप ध्यान देना, तिलक बहिष्कार के रूप में स्वदेशी आंदोलन चला देता है, पाश्चात्य सामग्री का बहिष्कार शुरू होता है और तिलक ने ही इस स्वदेशी आंदोलन को बंगाल से बाहर निकालकर पूना और बंबई में भी फैला दिया था। बंगाल विभाजन के विरोध में यही स्वदेशी आंदोलन जो बंगाल में शुरू हुआ था, बंगाल से निकलकर पूना और बंबई में पहुंच गया था। लाला लाजपत राय के प्रयासों से यही स्वदेशी आंदोलन पहुंचा था पंजाब में। तो दूसरी तरफ हैदर रजा अली के प्रयासों से यही स्वदेशी आंदोलन पहुंचता है दिल्ली में। तो चिदम्बरम पिल्लई के प्रयासों से यही स्वदेशी आंदोलन पहुंचा था मद्रास प्रेसिडेंसी में। जो स्वदेशी आंदोलन बंगाल से शुरू हुआ था, उसी स्वदेशी आंदोलन को तिलक निकाल कर ले जाता है पूना और बंबई में। लालाजी ने इसे पंजाब में शुरू करवा दिया, हैदर रजा इसे दिल्ली में प्रारंभ कर देता है। पिल्लई के प्रयासों से मद्रास प्रेसिडेंसी में भी स्वदेशी आंदोलन शुरू हो जाता है। एक तरह से देखा जाए तो पूरे देश में स्वदेशी आंदोलन शुरू हो चुका था और इस स्वदेशी आंदोलन में सबसे ज्यादा रुख और सबसे ज्यादा उत्साह दिखा रहे थे युवा वर्ग के लोग, जो आगे चलकर एक उग्र विचारधारा के जनक माने जाएंगे।
इन्हीं युवाओं के कारण बंगाल विभाजन के कुछ समय पश्चात 1906 में कलकत्ता में दादा भाई नौरोजी की अध्यक्षता में कांग्रेस का वार्षिक अधिवेशन आयोजित हुआ था, जिसके बारे में मैंने आपको पिछले एपिसोड में बताया था कि उस अधिवेशन में स्वशासन के लक्ष्य की, स्वराज के लक्ष्य की बात की जाती है। स्वराज को अपना लक्ष्य बनाते हैं कांग्रेसी। उग्र विचारधाराओं, उग्रवादियों के दबाव में 1906 के कांग्रेस अधिवेशन में कांग्रेस ने चार शब्द पारित किए थे, चार प्रस्ताव पारित किए थे। वो चार प्रस्ताव सुनना आप ध्यान से। उन चार प्रस्तावों में पहला नाम आता है स्वदेशी, दूसरा नाम आता है स्वशासन, और तीसरा नाम आता है बहिष्कार, और चौथा नाम आता है राष्ट्रीय शिक्षा। राष्ट्रीय शिक्षा की नीतियां बनती है, इसी कारण 1906 में राष्ट्रीय शिक्षा आयोग की स्थापना करवाई गई। इसी बहिष्कार आंदोलन के दौरान रविंद्रनाथ टैगोर ने शांति निकेतन की भी स्थापना की थी राष्ट्रीय शिक्षा को देने के लिए। अब यहां पर आगे जो बात होती है वो ध्यान से सुनना। आगे कहानी क्या बढ़ती है, ये सब लोग तिलक, लालाजी वगैरह ये सब चाहते थे कि इस स्वदेशी आंदोलन को बंगाल से बाहर निकालकर पूरे देश में फैला दिया जाए और अंग्रेजों को यहां से भगा दिया जाए। इसी बंगाल विभाजन के विरोध में जगह जगह विरोध प्रदर्शन चल रहा है, स्वदेशी आंदोलन शुरू हो चुका है। अब आगे ध्यान देना, पूरे देश में राष्ट्रवाद की भावना उग्र रूप धारण कर रही है, इसीलिए लॉर्ड कर्जन को उत्प्रेरक की संज्ञा दी गई है। मोटिवेटर का काम कर गया बेचारा, उत्प्रेरक के रूप में आ गया। यहाँ पे आया तो था राष्ट्रवाद को दबाने और राष्ट्रवाद प्रखर हो गया यहाँ पे। अब आगे ध्यान देना, तो ये चाह रहे हैं इस आंदोलन को पूरे देश में फैलाना, जबकि नरमपंथी, जिन्हें हम उदारवादी कहते हैं, नरमपंथी इस आंदोलन का संबंध सिर्फ बंगाल से रखना चाहते थे कि तकलीफ बंगाल के साथ है तो इसको बंगाल तक सीमित रखो। फिर भी ये लोग उग्रपंथी जो लोग हैं ये लगे हुए हैं इस आंदोलन के विस्तार में। आगे देखना आगे क्या होता है। इसी दौरान अंग्रेजों की रणनीति काम करती है और बंगाल वाला क्षेत्र, जिसे हम आजकल बांग्लादेश कहते हैं, बंगाल वाले क्षेत्र में सांप्रदायिकता का माहौल हो गया और सांप्रदायिक दंगे फैलने लग गए। मुस्लिम किसानों के द्वारा हिंदू जागीरदारों के ऊपर हमले होने लग गए। ढाका का नवाब सलीमुल्लाह खां बंगाल के विभाजन को जायज ठहरा देता है और यहाँ पर सांप्रदायिक माहौल को पैदा करता है, तनाव को बढ़ावा देता है। और यहीं पर इसी समय इस स्वदेशी आंदोलन को फैलाने को लेकर कुछ और भी मुद्दे थे, उनको लेकर 1907 में कांग्रेस के ही दो टुकड़े हो गए। कांग्रेस ही उग्रवादी और उदारवादी दो दलों में बट गई, नरम दल और गरम दल। क्यों बटी, किस कारण से बटी, ये जानने के लिए आपको देखना होगा अगला एपिसोड। बने रहिए हमारे चैनल पर। धन्यवाद दोस्तों, आपकी प्रतिक्रियाओं का इंतज़ार रहेगा। नमस्कार।